हमने अपने पूरे Excel को minimum five pillars में बांट दिया है ठीक है? five pillars में बांट के हम लोग पढ़ेंगे हम लोग सबसे पहले pillars के बारे में बात करते हैं कि pillars क्या-क्या है five pillars सबसे पहले हम लोगों को पढ़ना है functions के बारे में ठीक है, second pillars जो है, that is called formulas, third pillar है, tab options, fourth pillar है, assignments, and the last one is cash flow, छोटे मोटे और चीज़े होंगी, जैसे, short keys हो गया, shortcut, जल्दी से, control C, control V, alt control V, control shift L, so that is one, but हम लोग five pillars, यह बहुत important है, सबसे पहले, what is the difference between functions and formulas, इस चीज़ को समझते हैं, and then, सबसे आसान होता है, हमारा tab options, उसको समझते हैं, पहले ही, इस तीन के बारे में बात करेंगे, five pillars की अगर हम लोग बात करेंगे, तो five pillars में सबसे पहले, tab options को लोग समझते हैं, जो कि hundred से ज़्यादा हमें करना है, ठीक है, hundred से ज़्यादा हमें करना है, यह है, जैसे यह home है, इसको home tab बोलते हैं, यह insert है, तो insert tab बोलते हैं, page layout, page layout, tab, मतलब सम में tab बड़ डाल जाए, तो यह सारे tab होते हैं, hundred plus tab, right, so, इसमें क्या होता है, कि जैसे data tab है, तो sorting है, filter है, text to column है, remote duplicate है, group, ungroup, यह सारे को हम लोग क्या बोलते हैं, जैसे आप equals to दबाऊगे और sum लिखा, यह देखो एक list पूरी खुलती है, these are functions, sum करना, average लगाना, vlookup, hlookup, यह सब जो बोलते हैं, जिसको की हम equal to लगा के करते हैं, वो हमारे functions फॉर्मूले में आते हैं, तो सबसे पहले 100 प्लस, sum हो गया, vlookup हो गया, sum if हो गया, if हो गया, these are functions, तो फिर formula क्या है, उनसे जो होता है, functions, जितने भी companies के अंदर आप जब आप काम करते हो न, companies के अंदर काम करते हैं, तो महलों आपको एक data दे दिया गया, और उसने आप से तूच दिया कि वही, total salary हमारे कितनी जारी है, महने की, total expenses कितना है, total sales क्या हुआ, minimum sales क्या हुआ है, maximum sales क्या हुआ, इन सब के लिए हम इसी functions को मिला के formula create होते हैं, यहाँ पे combination of functions, combination of functions is called formula, formula इन सारे functions को मिला के बनता है, इसको और थोड़ा easy मैं बता रहा हूँ, जैसे हमारे alpha weights होते हैं, a to z, a, b, c, d, e, f, g, h, c, ठीक है, इसी alpha weights से बनते हैं, word, दिया, d, i, y, a, तो यह चार character को मिल के बनता है, तो ऐसे छोटे, d एक alpha weight है, i एक alpha weight है, y एक alpha weight है, a एक alpha weight है, उसी तरीके से यह सब simple, जो single single होता है, so that is called functions, but कोई ऐसा task हमें मिला, जिस task में हमें यह सारे काम करने पढ़ेंगे, तो that is called formulas, जब हमें कुछ functions को merge करके, मिला के कुछ task पूरा करना हो, तो that is called formula, जैसे, word is a combination of multiple characters, बहुत सारे alpha weights को मिला के word बने, उसी तरीके से formula, तो हमें लगता है कि जब हम लोगों ने बच्पन में LKG, UKG जो रहा होगा हमारा nursery, जब हम लोग ABCD सीख रहेते, उस समय थोड़ी ना पता था कि वही ABCD से word बनेगा, आज इतना अच्छा अंग्रेजी आप बोल पाते हो, इतनी book पर लेते हैं हमनों, उसका सारा जो है credit A to Z को ही तो जाता है, वही हमारी base थी, उसी तरीके से आगे जो कुछ भी करेंगे उसमें हमारा ये सारे functions का बहुत roll होगा, ठीक है, तो पहले हम functions को control करेंगे, function बनाना सिखेंगे, functions के बारे में सिखेंगे, तभी हम formula बना सकत तो ये हमारा थोड़ा advanced part हो गया, पहले हम functions पे बात करेंगे और tab options पे बात करेंगे, जब functions पे command हो जाएगा, तो functions को जोड़ना सिखेंगे कि कैसे हम formula create करते हैं, तो main subject तो हमारा ये तीन है, फिर आजाती assignments, हम आपको basic के बाद जब जैसे intermediate शुरू होगा, तो थोड़े थो तो ये questions देना शुरू करते हैं, यानि एक data मिलेगा, एक question मिलेगा, कि this is the data and what you have to do is this, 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 ऐसा लिखा रहे हैं, कि data को use करना है, और उस data से एक report बनाना है, तो report बनाने के लिए कभी tab options की बीज़रत पढ़ सकती है, कभी functions की बीज़रत पढ़ती है, ये part सबसे ज़्यादा important हो जाता है, क्योंकि interviews वगर आप देंगे, तो जो question में आपको यहां से assignment दूँगा, almost 80-90% सेम चीज़ वही होती है, समझा है, यानि कि ये part भी हमारा एक आध विक में शुरू हो जाएगा, last होती है dashboard, dashboard का मतलब होता है, कि जब एक अच्छे position पे आप चले जाएंगे, Excel से सिखने के बाद कोई company में, तो company में क्या होता है, कि आपको बहुत सारे reports बनाने पड़ते हैं, जो आपको presentable होना के लिए, तो database को बहुत अच्छे से presentable बनानी के लिए हम लोग क्या करते हैं, dashboard आपको सिखाते हैं, उसकी एक जलब, मैं दे देता हूँ, क्योंकि इसको ये स अब जैसे देखो, इसका जो data है, इसका data आप देख लो, इसका data एक ऐसा है, इसमें employee ID है, name है, और picture है, plus four year का, इसमें देखेंगे कि आपकी records है, इसकी performance, एक तो होता है कि data को report बना के आप boss के साथ ऐसे mail कर दो, ये हुआ बहुत basic level, data entry level बोलते है, एक होता है export level, export level में आपको इसे नहीं भेज सकते हैं, आपको presentable बना के भेजना पड़ता है, जैसे ही है, अगर मैं ब्रजेश करता हूँ, तो ब्रजेश का image आ रहा है, उसकी पूरी data आ गया, उसका graph बन गया, सब कुछ हो गया, सल्मान करता हो, सल्मान से related आगया, कैटेना करता हो, कैटेना से आगया, आलिया करता हो, तालिया से related, मोधी करता हो, मोधी से related आगया, ये सब जो एक click से control हो रहा है, लेकिन इसके back end में बहुत सारे दिपो formula लगे रहे, यहां पर formula लगा है index का, इसमें we look up लगा है, इसके अंदर लगा हुआ है, इसके अंदर लगा हुआ है, हर एक cell में formula लगा हुआ है, तभी तो जाके आप ऐसा इतना dynamic बना लेगे, बिल्कुल end part है, बट इस part तक हमें पहुंचना है, इसलिए step by step, बिना class miss किये हुए हमें हर पे command करना पड़ेगा, ठीक है, जैसे ही आप इस part पे command कर लेंगे, तो आपको इसका importance पता चलेगा, जैसे मैं क्या करता हूँ, अपने data में जाके, मान लो, हमने अपने data में जाके, ये last में, बिम्पी के जगा पे दिया कर दिया, क्या कर दिया, अपने main data में इसमें पेमें बीशचे वाले में डिया, अगर मैं आएक लाद कि बार बार हर जगा चेंज ना करना पड़े एक नॉर्मल बंदा क्या करेगा हर जगा पर नाम जाके चेंज करेगा हो सकता है कि पचास शीट में दो चार जगा मिस्स कर गए तू गलत हो गया रूपको कि आपके पास मान लो आप एम डी हो आपके पास कुछ और रिपोर्ट जा रही है मैंनेजर के पास कुछ और रिपोड जा रही इसमें अपडेट हुआ ही निए एक जगाफ. इस तरीके से हम लोग डैउड में इस लेबल तक पांचेंगे इसमें तो काफी सारे dashboards बताना हैं, यह तो एक dashboard, speedometer dashboard, इसमें आपकी performance को speedometer, देखो overall, आपकी performance 34% है, average, लेकिन ब्रजेस की देखूं, तो 69%, एक दम से graph change हो गया, सलमान कम हुआ, काटरीना का बढ़ा तो बढ़ गया, एक पिल गेर्स का और ज्यादा बढ़ गया, संदीप का कम हो गया, मोधी का और ज्यादा बढ़ गया, केजरिवाल का कम हो गया, तो देख रहे हैं कि जैसे हम data में change करेंगे, अभी हमारा data, इसमें हम कुछ भी कर सकते हैं तो यह था हमारा वो पार्ट जहां हमें पहुंचना है इस इस आर डेस्टिनेशन जैसे घर से निकले तिये घर था आपका ये और पहुंचना कहा था इसे चोट इसके बीच में आपकी पूरी जर्णी थी पैदल आजाओ, आटो से आजाओ, रिक्षेशे आदाओ, उड़के आजाओ, जैसे आना बट आना यहां पे है तो इस इस देस्टिनेशन सो हम लोग स्टार्ट यहां से करते हैं तो यह बाला पार्ट आप तुनों पर छुट गया था हम लोग सबसे पहले यहां पर बात कर रहे हैं तो यहां पर बात कर रहे हैं ठीक है और बढ़ा है और बढ़ा कर देगkeit इसको हम जैसे यह जी और च के बीच में जाते देखो बीच में ऐसा एरो लाता है याद दोलों के बीच पे जाते Tp रैंप तक सुट्वल अंचावल में हिसको अपनी बट पसक लूल से को दो केटेगरी में बाट देते हैं हम लोग एक को बोलते हैं without reference function और दूसरे को बोलते हैं with reference functions without reference functions और with reference functions अब बोलेंगे सर इन दोनों के बीच में difference क्या है थोरा सा बताया था बट अभी in detail without reference में सबसे पहली कि यह बहुत कम होते हैं majorly जो होता है वो 99% हमारी किस केटेगरी में आएगा with reference वाले में आएगा ठीक है अच्छी यह reference का मतलब Excel के अंदर आप argument भी बोल सकते हो syntax भी बोल सकते हो reference भी बोल सकते हो लेकिन इसको बहुत बारीकी से समझने के लिए एक common example ले रहा हूं आपसे मेरा सवाल है रिया आपसे सवाल है आप मेरे को कैसे जानते हो आप कैसे जानते हो हाँ मेरे को आप कैसे जानते हो अनलेट के पोई जानके हुआ। अनलेट ज़ानके हुआ। ओनलाइन देखा था। तो आपको कोई जुरत थी आपने गूगल करा और वहां पर संजोग से हमारे से बात हुई। मेरे से ही बात हुई। पिर यह बाते बनी बात करा हमने चीज़ें दिखाई। आपकी जो नेट थी वो पूरा हो रहा था यहां बे, उसके हिसाब से आपकी जो रेक्वाइर्मेंट थी उसको यहां पे हम फुल्फिल कर रहे हैं, तो इस तरीके से आप इंट्रेक्ट होएं, तिक है, आपके डाइरी में में मेंशन होगा कि मैंने कम्पनी को ओनलाइन सर्च करा, या इसिचूट को ओनलाइन सर्च किया, या सर को ओनलाइन सर्च करा, हम अपने यहां भी वही मेंशन करेंगे, कि रिदिया का एड्मिर्शन हमारा ओनलाइन होगा है, समझगा है, दूसरा केस भी है, दूसरा केस है, कोई बंदा इधर रोड से जा रहा था, और उसकी नजर पर गई हमारे बोर्ड पर, बड़ा सा होडिंग लगा हुआ है, कि यहां पर एड्वांस एक्सल डेटा साइंस करवाएगा, अब उसने क्या किया, कि अंदर विजिट किया, रिसेप्शन पर जागे, उसकी भी अड्मिशन हो गई, उसका जो डेटा मिंटेन किया नहीं, उसकी की जाएगी, बोर्ड, या होडिंग, सम्थिंग लग डाट, या डेरेक्ट विजिट, एक तीसरा केस होता है, कि सबोज, आपको पढाने का तरीका, यह सब कुछ अच्छा लगा, सब के अपने सर्कल होते हैं, तो आप बताते हो कि हमें हैं क्लास ले रहे हूं और अच्छा पढा रहे हैं, या खराब पढा रहे हैं, दोई चीजा होगी, है ना, अच्छा पढा रहे हैं, यह का मतला, पॉसिबिलिटी है कि दस बच्चे, आपकी उसमें से दो को नीड होगी, दो को नीड होगी, Excel सीखना, या Python सीखना, या Machine Learning सीखना, और वो प्लान भ उसमें मेरा effort नहीं लगा कहीं, board banner का कोई रोल नहीं है, internet connection का कोई रोल नहीं, यह हुग यह रफेरेंस, friends, with reference, with, no, सारे with reference ही बता रहा है, सारे reference, किसी में online reference हुआ, किसी में board reference हो गया, किसी में friends reference हुआ, so that is called reference, reference का मतलब बता रहा है है, जैसे अभी जो आपके साथ मैं जूरी ही है कवी था यह हमारे existing student ने इनको reference दिया था कि you can connect with sir समझ मैं तो अभी हमने with reference की बात करी without की बात नहीं है मैंने with और without की नहीं बात करी मैं reference का मतलब समझा रहा था कि आप कैसे जांते हो मेरे को reference कैसे उरके तो नहीं आये नहीं हम धुड़े आपको facebook पे ने कोई दूसरा नहीं था रिजन आपने अपने कोर्स को ढूला इंस्रिचूट को ढूला वहां से हमारी बात पर रहाइट का मैं लेकिन Excel में भी reference होते है एकसल के reference थोड़े अलग होंगी जब हम physically एक दूसरे को जा जानते हैं या बात पर जानते हैं या कभी देखा होगा या किसी भी सोर्स से तो यह human वह है रिलेशन है एक होता है जब हम function की बारे में बात करते हैं जब हम Excel के बारे में बात करते हैं एकसल के अंदर अगर हम लोग एकसल में रहके reference वर्ट की बात करें अभी जो मैंने reference बताया था नो वह reference था हमारा human type से यहां पर जो reference की बात करेंगे वह एकसल को ध्यान में रखके एकसल में reference का मतलब number हो सकता है एकसल में reference का मतलब text हो सकता है एकसल में reference का मतलब date हो सकता है ताइम हो सकता है पूरा का पूरा data हो सकता है है ना symbols हो सकते हैं हो सकता है कि सिर्फ blank sale हो इस तरह की कही चीज़ें हो सकती है जो reference बोलते हैं किस से रिलेट है लेकिन मैं जब विदाउट रेफरेंस की बात करूँगा तो इसको थोड़ा अलग तरीके से समझना पड़ेगा विदाउट रेफरेंस में सिर्फ 6 functions होते हैं Only 6 जिसके लिए हमें कुछ करने की जुर्त नहीं पड़ती है बस आपको ग्ध्यान होना चाहिए कि इस function से क्या होता है इस में 6 functions हैं एक अनाम तुरे हैं, एक अनाम नाव हैं, एक अनाम पाई हैं, एक अनाम रो हैं, एक अनाम कॉलम हैं और एक अनाम रैंड हैं, ओनली ये छे फंक्शन्स हैं, जिसको हम विदाउट रेफरेंस फंक्शन्स के नाम से जाते हैं, किसके नाम से विदाउट रेफरेंस, जब भी कोई function, अच्छा कभी आपने Excel में रहके sum किया है, sum नहीं, कुछ नहीं किया है, कोई बाद है, जब हम Excel के अंदर कभी भी कोई भी formula या function लगाते हैं, तो that is start with the equals sign, ठीक है, equal लगाएंगे, और जो लिखे हैं, function का नौन, वही type करना है, bracket open करना है, bracket close करना है, ये दो bracket के बीच में हमने कुछ डाला, this is call, get out, let's see in Excel, ठीक है, today, bracket open, bracket close, today से क्या होगा, कि हमें आज की date आजाती है, सेम उसी तरीके से, अगर हम लोग now करेंगे, तो date के साथ time भी आजाती है, पाई अगर करेंगे, तो पाई की value आजाती है, पाई क्या होता है, जब हमने 6-7 क्लास है, mathematics पढ़ा होगा, तो एक डंडे की नीचे दो डंडा होता है, याद आया, सारा यूज होगा, जब हम formula बनाएंगे, यानि कि जब हम reports बनाएंगे, तब हमें इन सब चीजों की जुरत पड़े की, अब आजाते हैं, row, एकसल के अंदर कुछ basic term होता है, basic term होता है, जो आपको पता ही होगा, कि यह जो आप 1, 2, 3, 4 देख रहे हों, यह हमारे क्या है, rows है, ABCD जो देख रहे हों, यह हमारे columns है, यह, 1, 2, 3, 4 को rows, ABCD को columns, यह जो box आप देख रहे हों, इसको हम लोग cell बोलते हैं, अगर कोई काम कर रहे हैं और हमें एक cell से ज़्यादा की ज़रत पड़ गई, मांग लो कि इतने, तो that is called range, exactly, so इसको हम range बोलते हैं, इसके अलावा होता है, कि मांग लो, कि एक sheet पे काम कर रहे हो, तब तो sheet है, लेकिन एक से जादा पे काम करेंगे, तो seats, अभी फिलाल हम लोग team seats बना चुके हैं, इसे एक girl लिखते girls, एस लगने से क्या होगा तब बहुत सारे होगे, तो वही concept है, इसमें कि अगर हम सिर्फ एक ही seat बना रहे हैं, तो sheet है, सब seat को मिलाके हम seats भी बोल सकते या इसको workbook भी बोला जाता है, workbook मतलब more than one sheet होगा, कभी-कभी workbook एक seat का भी हो सकता है, जैसे हमारी book जो होती है, इतनी motive ही होती है, पतलिक मार हो सकते है, number of pages पे depend नहीं करता है, book का मतलब होता है, एक overall, तो एक overall बोले में तो workbook बोल सकते हैं, वह से तो sheet, single single sheet बोलते हैं, सब को मिलाके sheet बोलते हैं, चीक है, इसके अलाबा एक option होता है, जिसको हम लोग बोलते है, address, एक term है address, हर एक cell जिस पे आप click करते हो, यह corner पे दिखता है, कि B1, A2, B5, C1, D2, this is called address, नहीं, A2, B4, C7, D9, A19, यह क्या है, सारे address है, तो एक तो है हमारा basic term, जो hopefully कविता आपको भी clear हो गया होगा, यह basic term क्या-क्या होता है, इसके बाद आपने सीखा कि five pillars क्या-क्या है, और यह है मेरा main seat, जिसको हम लोग functions बोलते हैं, अब देखो यह जानना बहुत जरूरी था, तब आप functions समझेंगे, देखे, equal to row एक function है, जो हमें बताता है कि आप किस row पे काम करें, जो cell में आप काम करें, उस cell का row number क्या है, यह जो cell है हमारा color change करके दिखाता हूँ, जो yellow वाली cell है, यह एक cell है, उस cell का row number क्या है, छे है, लेकिन कैसे पता चला, row function से, same उसी तरीके से column function से हमें column number पता चलता है, यह two मतला, one, two, three, four, five, अगर मैं इसमें column function सेम चीज़ें लिखता हूँ, तो देखिए five देखा रहा है, इस पे देखें, तो four देखाए, तो column उस cell का column number बताता है, रो उस cell का row number बताता है, clear हो गया, अब हमारे पास यह five functions को quickly आप revise, आप बताएं नहीं, quickly जल्दी से दिया, यह five functions के बारे में, to the function बताता है, date here, now function बताता है, date and time, pi function बताता है, pi की value, very good, row बताता है कौंसी row में और column, the row means 1, 2, 3, 4 में से कौंसा, और column A, B, C, T में से, but उसका भी column number ही बताता है, okay, great, अब हमारे पास ना, दो, दो function ऐसे हैं, जिससे हम random data प्यार करते हैं, तो, without reference, नहीं सब्सक्राइब 6, 6 में से 5 कर लिए हैं, एक बचा है, यह क्या है, equals to rend करेंगे, bracket, open bracket, यह randomly कुछ value देता है, जो हमेशा 1 से कम होता है, 0 से जादा होता है, यह between 0 to 1 and less than 1 होता है, हमेशा, समझ में आया यहां तक, अब एक tab हमने बनाया, Excel पे, और यहां पे लिखा है, random data creation, आपके पास नो दो functions है, एक rend है, और दूसरा rend between है, एक range के अंदर, simply अगर आपने आपको बोला गया है कि ऐसा है दिया, कि आप इस range में, आप हमें कुछ data बना के दो, जो 0 से 1 के बीच में हो, कितनी भी आपकी tapping speed अच्छी होगी तो 5 से 10 मिनट लगेगा, क्योंकि आप तो यह करने वाले हो, यह maximum जादा से जादा यह करेंगे आप, यह करेंगे न, लेकिन हम ऐसे नहीं करेंगे, हम करेंगे rend bracket open bracket close, अगर याद है तो एक आ जाएगा, और यहां से इधर drag कर दो, मतलब कुछ second में, 2-4 second में आपके पास कित्य सारा data बन गया, इसलिए बोलते है random data creation, इस function का यूज होता है, randomly data create करने के, समझे है, अगर किसी ने यह बोल दिया कि मेरे को 10,000 to 50,000 के बीच में चाहिए, 10,000 to 50,000 के बीच में data चाहिए, तब आप rend use नहीं कर सकते, क्योंकि rend तो 0 से 1 के बीच में देगा, तब हमारे पास function है, rend between, क्या है, rend between, और rend between without reference नहीं, अगर आपने bracket open bracket close करके enter किया तो error आजाएगा, इसमें with reference है, इसमें आपको limits देनी परेगी, bottom मतलब 10,000 यहां लिखना होगा, फिर comma 50,000 यहां लिखना परेगा, अब आएगा, जो आपके need है, इसमें भी आप 10-15 मेंट बचा सकते हैं, यहीं 2-4-5 सेकेंड में ही तो सारा डेटा तयार हो जाएगा, इसमें आपको ड्राक करना है, इस corner से पकरके खीचना है, right के तरफ और down के तरफ, ऐसे, इस तरीके से आप खीच सकते हैं, समझगा है, तो rent between और rent, यह दो ऐसे function है, जिससे हम random data त्यार करते हैं, क्यों करते हैं, यह भी समझ में आ जाएगा भी तुरी देर में, ठीक है, तो function में, यह rent का मतलब होता है, रेंडमली data create करना, जो की 0 से 1 के बीच में हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बट इन दोनों की एक खास्यत भी है, खास्यत भी समझ लो आप, अगर आपने कोई भी action लिया इस seat पे, जैसे मैंने कवीता लिखा, लिखने के बाद enter अभी नहीं हमारा, ध्यान देना, सामने जो लिखा हुआ है कितना है, 30,000 कुछ और इसके सामने क्या लिखा हुआ है, 0.29, एंटर करते ही बदल गया, देखा value बदल गया, और सिर्फ एक नहीं बदला, ये सारे बदल जाते, किसी एक को target कर लो, जैसे ये 20,000 है, हमने यहांसे लिखा दिया, 20,000 वाला देखिए, 26,000 हो गया, और ये 49,000 हो गया, कुछ और लिखा, एंटर लिखते ही फिर बदल गया, डेलीट किया, तो बदल गया, ये हर बार बदलता रहता है, अब यह क्या हमने देखा कि कुछ भी लिखो तो बदलता है कुछ भी डिलेट करो तो बदलता है इसका क्या फाइदा है इसका फाइदा है बहुत बड़ा फाइदा नहीं बदलता तो शाहिद उतना फाइदा नहीं होता कि इसका नाम सुने हो दुनिया में जितनी ओटीपी जन्रेट होती है इसी फंक्शन से जन्रेट होती है पे टीयम एटीयम से टीयम जितना भी है न आप कोई चीजे भूल जाते हैं तो आपके पास ओटीपी आता है कि सब कुछ इसी से ओड़ा है उसमें की जाती है व्याएं टारं मांच लोकी यह वाला सेल जो है यह वाला सेल जो है pi यह वालाRight कर दिया आपके मोबाइल प्राइमर से कनेट कर दिया और आपके एकांट से कनेट कर दिया आपने अपने एकांट से 5000 का एक टांजेक्शन करोगे तो डाइरेक्ट टांजेक्शन देए होगा पहले आपके पास जाएगा 35615 आपके मोवाइल पर अगर आप OTP देख के छोड़ दोगे तो कभी पैसा हमा इसलिए one time तक ही valid होता है change होते ही value of change फिर से अब 21710 किसी को अब 10 रुपे भेजना तब भी पर OTP चाहिए एक रुपे भेजना तब भी पर OTP हर एक टांजेशन में बार बार जो बदलता है जितने भी OTP का concept देखते उसके back end में इसी की programming की जाते है रेंड बिट्वीन की डेस्मन वाला यूज कम होता है बट इसका यूज जाता होता है समझ मैं तो जो इसका feature है कि बार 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 बदलना तो सर बार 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 बदलने से बड़ी नुकसान है नहीं लेकिन उससे जादा हमें फाइदा है क्योंकि दुनिया जितनी भी IT security होती है वहां पे backend में ये function यूज किया जाता है यह बेटा वही लोग याज कर लिया बार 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 दालते रहें तो रिस्किया है रिस्किया है तो रांडम भी नंबर आ रहता है जो connect कर देंगे उस cell में coding कर दी जाएगी कि ये cell मालोदिया के नाम से है आपके account नमर से आपके अ अब जो हम पढ़ेंगे वो सारे के सारे होंगे with reference with reference में पहला function पढ़ा रैंड बिट्वीन क्यों इसको बोला with reference क्योंकि इसमें reference हमें numbers दो number की जुरत पढ़ी है हमने बोला कि मेरे को एक six digit का number चाहिए random six digit का सबसे छोटा number ये हो गया सबसे छोटा ये हो गया और six digit का सबसे बड़ा number ये हो गया ने एंटर करेंगे तो six digit का एक number मिलिया हमें मतलब हम randomly तो कुछ भी बना सकते हैं जब जौरत पढ़ेगी तो है बाट एक प्रब्लम और है मान लो को कोई ऐसा data हमें बनाना है मान लो मान लो कि एक data हमें बनाना है कि ये मान लो किसी की salary कि mission बडाव प्रैक्टिस की लिए हम एक नीड है इसका नाम हमने शलेवी डाल दी और इसके सामने मैं नाम लिख डेता हूँ ठीक है ने इसके सामने मैं नाम लिख डाई सभापी करेंगे, सनी से कापी होता हुँ. यह सिंबॉल कॉपी कर दिया इसी के उपर राइट क्लिक में पेस्ट स्पेशल ऑप्शन होता है और यहां वैल्यू करके ओके कर देने हैं यहां कुछ भी लिखोगे तो बदलेगा रहे हैं यह रेंडम डेटा को फ्रीज किस से करते हैं पेस्ट स्पेशल से कॉपी तो एक स्पेशल से फिक्स करते हैं लेकिन पेस्ट स्पेशल के लिए हमने क्या किया तो मैंने बोला कि नोट्स वेगर लिखना नहीं है जितने भी इंपॉर्टेंट नोट्स होते हैं स्टेप तो देखो वीडियो रिकॉर्डिंग मिल जाएगी तो आपको तो पता चली जाएगा स्पेशल के बारे में जो मैंने लिखा है वो किसी को अब बचों को समझ में आ लाही है क्या क्या करना है पहले क्या बोला स winners data कैसा data random data या कोई भी data आप सेट कऱ जिसको phrase करो हellow copy करा थो पता हो नोची कि इस बटल पर क्लिख कर न या दे खालना कि फिर बोलता राइट क्लिख करो पिर बोलता पेस्ट एसपेशल ढूदा declara एक दो बार प्राक्टिस कर लिया तो और मारिम मैं कंड़ें यदन क्यों आकən है। और अदर कुछ खते लिखते हैं, अधर रहा हैकं द्यवार्न. द्युशिकल सिंधके दिन कर दिफ्रद 121 लोगा खता है कि जड़ीर नमबरs भासफा करहा है। बारवार चेंज होगा, जब बारवार चेंज होगा, तो fix करने के लिए में fridge का यूज करना पड़ेगा, ये paste special fridge कर देते हैं, data को fridge कर दिया, समझवाया, हम लोग कहा थे, 6 functions हमने complete कर लिया था, एक rent between भी complete कर लिया, अब जो 10 function है वो बहुत आसान है, ठीक है, और सिर्फ आसान ही नहीं है, वो important भी है, ऐसा नहीं, खाली आसान है, important है, मांग लो कि आपके पास यहां पे 5 बच्चों का नाम है, दिया है, ब्रजेश है, आनंद है, कवीता है, निशा है, ये हमारे कुछ बच्चे हैं, उनका नाम है, और इनके marks है, ये तो marks आप manually ऐसे भर दो, हम एक data बना रहे हैं, प्राक्टेस के लिए, एक rough data बना रहे है, एक होता है कि आँख बंद करके आप कुछ भी डाल दो, दिया को 98 दे दो, 89 दे दो, ब्रजेश को 85 दे दो, आनंद को 99 दे दो, ऐसे करके बढ़ना है, एक होता है कि नहीं, इसमें भी मैं फॉर्मूले लगाना चा जाता हूं कि आप 50 to 100 के बीच में कोई भी डाल दो एक, तो रें बिट्विन तो यह तो करता है, एक कर दिया, और आज आपके पास 5 था, अगर 50 भी नाम रहते तो ड्राग ही तो करना रहता, नहीं, बट प्राब्लेम यह है, बन तो गया, इसमें प्राब्लेम यह है कि दिय अभी खुश है, क्योंकि 84 नमर्स आया है, जब तक मैं कुछ और लिखेंगे, 85 उन तो और खुश हो गई, तो रिदेर के बाद अभी तो बढ़ते ही जा रहा है, और अब गढ़ गया, तो दुखी होगी, नहीं, क्योंकि यह तो बार-बार बदलता रहता है, तो मैं चाहता क्योंकि बार-बार ना बदले, तब हम क्या करते हैं, इस डेटा को सलेट करते हैं, अभी सिखायता है, कि कॉपी करते हैं, पेस्ट स्पेशल करके वैलू कर लेते हैं, यानि कि कोई आपको प्रैक्टिस के लिए डेटा बनाना होगा, तो रेंड बिट्विन का जरत पड़े पड़े, नहीं, अब हमारे पास मानलो कि एक डेटा आ गया, अब इस डेटा पे हम दस फंक्शन सेखिने जा रहे हैं, एक का नाम सम है, एक का नाम मैक्स है, एक का नाम मीन है, एक का नाम फैवरेज है, एक का नाम प्रोडक्ट है, एक का नाम काउंट है, एक का नाम यह दस function के बारे में हम लोग सिखेंगे, सबसे पहले यह चार function को सिखते हैं, sum का मतलब जोरना होता है, इतना तो पता है, equals to sum लगाओगे, bracket open और bracket close, कुछ होगा, नहीं होगा, कुछ यह without reference है, भाई, sum किसका करना है, हैंने question आगया, कि sum किसका करना, तो मैंने बुला ही, सारे का मास को मिला के, 373 होता है, बस, equal to sum, data select कर लिया, left button दबा के किसके, ठीक है, max मतलब होता है, maximum, आप से पूछा गया है, कि सबसे highest कितना marks गया, enter कर रहे हैं, तो 100, अभी तो 4-5 जाओ मैंने, तो साम पूछा गया है, साम ने देख के बता देते हूं, 5,000 students है, या 1,00,000 students, उसमें पता करना सबसे highest marks किसता है, max, min, minimum, सबसे lowest marks, average, सबका average, सबका average क्या है, सबका average है, 74.6, product, product का मतलब भुना होता है, product means multiplication, अगर आपस में इन सारे numbers को multiply किया जाए, तो ये answer आएगा, this, into this, into this, into this, into this, into this करोगे ते ही आएगा, अब बोलोगे कि सर, Excel में functions क्यों लाए आएगा, manual का एगा, manual होगा, बड़ टाइम लगेगा, जैसे equal to this, plus, this, plus, जैसे calculator में plus plus दबाते जाते हैं, इसे select करते जो, plus करते जो, तब भी पर ये भी तो वही काम करना है, sum का, इसमें सोचोगे भी 5, अगर 5000 इस्टूरेंट होता है, तो 5000 बार प्लस लगाना होता है, इसमें तो यही बार select करना होता है, उसी तरह से multiply में this into के लिए star होता है, this into, this, into, this, into, this, into, this, into, this करेंगें, यह देखिए, आगया same answer, बट सबसे छोटा और सबसे बड़ा निकालने का कोई manual तरीका नहीं है, इसके लिए तो आपको आना ही परेगा formula functions पे, अब पांचों functions के लिए होगया, पांचों functions कभी ता clear होगया, यह सर, एक बार आप explain करेंगे पांचों functions, सर, sum में सारे plus करके हमको यह देदेगा, सर, equal to sum करके, हम select करेंगे तो यह हमारे पास answer देदेगा, अब maximum में जो in में select करेंगे, तो equal to max करेंगे, तो यह इसमें से जितना जो भी maximum number होगा, वो हमारे पास आजाएगा, अब minimum में equal to minimum करके bracket में यह select करेंगे, तो हमारे पास minimum number हो आजाएगा, average में भी equal to average करके, फूरा select करेंगे तो हमारे पास average number आजाएगा, अब product में इसका जो जो भी product है, जितने भी marks हैं, उसके product आजाएगा, equal to local, Multiplication, Multiplication, यह तो गुना बोलेंगे, Hindi में बोलेंगे, English में बोलेंगे, तो multiplication बोलेंगे, अब आते हैं, काउंट, यहां से देखिएगा, काउंट कहता है कि जो range आपने select करेंगे, इसको क्या बोलते है, range बोलते है, data या array, यह जो data आपने select किया है, इसमें तो बहुत सारे sales है, range है, इस range में सिर्फ उसी cell को count करेगा, जिसमें numbers होते हैं, किसको, देखिए, इसमें 5 ही दे रहा है, selection, इस range को select करने के बाद answer 5 दे रहा है, अगर मैं एक कम कर देता हूं, तो देखा, आपने 4 देने लगा, इन सब को count ने कर रहा हूं, समझें, only numbers को count करता है, एक range में से, एक range में से, ऐसे कितने cells हैं, जिसमें numerical value है, वहीं पे अगर मैं count A करता हूं, यह मतलब होता है, all, तो सब को count कर लेता है, except blank, all, except blank, क्यों, क्योंकि देखिए, यह number को भी कर रहा है, text को भी, किसी ने नाम के जगा पे, मालनो, what का sign लगा के छोड़ दिया, तब भी पर count कर लेता, लेकिन किसी ने अगर delete कर दिया, तो यह blank हो गया, एक blank, दो blank, तो दो blank है, total 10 ही cell है, जिसमें कुछ लिखा है, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, number 4 है, एक, दो, ती, चार, इसमें यह माइन ही नहीं रखता है, कि आपने गलती से 70 इधर लिख दिया, इस range में अगर उसको मिलेगा, तो वो add कर लेगा, blank छोड़ा है, तो blank हो गया, यही तीसरा function है, इस range में कितने blank है, इस data के अंदर कितने blank, तो 2 blank है, समझा है, यह तिनो, यह तिनो, पता ही इस तिनो को, सर, count is just numbers को, उस data में से just numbers को count करेगा, और count is, तब को करेगा except blank, और blank तो just blank, जितने cell blank है, जितने cell blank है, यह सब cell ही के बारें तो बताता है, चार cell में number है, टोटल 10 cell भरे हुए है, जितने cell का ही तो यह detail दे रहा है नहीं, तो cell भोलना जाए है, अब आती है, जिको एक row पढ़ाता है, तो row क्या कहता है, कि आप 24th row में हो, यह function का नाम row नहीं है, रोज है, रोज कहता है कि आप हमें एक array row, array मतलब का data दो, तो मैंने data दे दिया, और मैंने पूछा, रोज यह बताता है कि इस data में कितने row है, आज ने data आपके पास चोटा है, कल के data में 10,000, 15,000, 20,000 data पे काम करोंगे, तो गिनने थोड़ी ने बैटाएंगे, रोज function लगाया हमें पता चल जाएगा, रेखिए, एक, दो, ती, चार, पाँच, छे, आगे answer, इस table के अंदर कितने row है, यह तो है answer, इस table में कितने columns है, यह तो आप खुद बदा सकते हो, कितना answer आएगा, कितने answer आएगे, 12, दो ही column है ने, एक F और G, ठीक है, समझे आगे, तो जब हम function करेंगे, तो थोड़े back end से आपको practice करनी है, तो आप believe करेंगे, अभी हमने 17 function कर लिए, 17 हो चुका है, 20 करना है, 21 करना है आज, चार और करना है, यह सबसे आसान है, चाहिए, एक है, अपर, लोवर, और प्रॉपर, और एक होता है, अलग category है, लेना, हमने यहाँ पे कोई नाम लिखा, Mr. अजय शर्म, निस दिया अरोरा, तक्तर, रजेश, अनन्द, आनन्द, हम में, एक से, क्या प्रोब्लेम है, इस तीनों नाम में लिए, कोई प्रोब्ल म नहीं है, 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 जहां आपर होना, छोटा होना, वहना बड़ा बड़ा चोटा है, हमारी पास तीन option है, यह तो सब कौक डूं से मैंने एक बिवा हैं जसे mass कर देंगे थो we CAPTAL कर trophy कर सारे कि अगर हमने lower कर दिया सब के सारे के सारे आट चिंब मुझे हैं है कि सारे के सारे यहीं नॉन कर दिए yeah कि तो प्रापर का मितलब होता है एक सब से ज्यादा कॉमन यहosa li इसे नौर्मल लिखने है बट कैसे explain करें हो गया आप अपर में बोलेंगे की हर एक नाम का हर एक letter capital हो जाता है small में हर एक नाम का या हर एक text का पूरा letter small हो जाता है proper में first letter of each word Word मतलब अजय एक एक वर्ड है जिसमें से एक उर्डा है जिसमें से कियंते अट्ट में से धीटते एक वरड ईसमें से टी बिने से वरड है सब्सक्राइक से अपर लोमय केया समझ में आए, अपर लोर प्रॉपर मतलब सिंपल है कि किसी भी टेक्स को या तो कैप्टल में कनवर्ट करेगा आपर या तो स्मॉल में कर देगा प्रॉपर जैसे चाहते है और लेंड बहुत आसा है, लेंड का मतलब होता है लेंड आपके नाम में कितने करेक्टर्स यूज ह यह पता चलता है जैसे लेंड में लेंड औफ दिस कर देता हूब आजये के नाम में 16 करेक्टर रिया के नाम में 15 करेक्टर है और ब्रजैस आनद में 16 एक सिर मैं कैसे इसको देखो समझ्य में आ जाएगा, मिस्त का Cup का चाट आट और पांच ए मकितना हुआ, 13 फिर 15 कैसे हो अगर ये इस्पेस नहीं होता तो ये कोई बोलता है कि मिस्दिया अरोरा लिखा हुआ है 13 तो हो गया, लेकिन इस्दिया अरोरा लग रहा है ये वो तो बहुत नजल देना परेगा, थ्री डियर्ट्स और फ्री देखी थे आपने तो वही है कि हम लोग बहुत डीप लेबल पर देखते हैं मतलब सीधा सा बात है कि कोई से तेरा था दो स्पेस भी तो है स्पेस को भी इंक्लूड करता है लेन लेन मतलब होता है total number of characters including space, space को भी जोडता है, dot को भी जोडता है अगर miss में यहां dot एक लगा दें तो एक और बढ़ जाएगा तो 16, 16, 16 सबका होगा है समझ मैं है 16, 16, 16 तो यह था आज का topic